हाय फ्रेंड्स, शेयर मार्केट में दोस्तों कंपनियां बहुत सारी है, लेकिन अगर हम अच्छी कंपनीज को सही प्राइस पर लॉन्ग टर्म के लिए लेते हैं तो यकीन मान के चलिए कि एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनना बहुत आसान काम है, कोई बड़ा मुश्किल काम नहीं है। लेकिन जरूरत है लगातार सीखने की और रिसर्च करते रहने की। सो दोस्तों, आज इसी क्रम में हम बात कर रहे हैं हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी यानी HCC, जिसके की लेटेस्ट रिजल्ट्स आए हैं और उनके बारे में हम आ, पूरा एनालाइज करेंगे और इस वीडियो के एंड तक आप खास तौर पे समझ जाएंगे कि HCC में किस प्रकार के बिजनेस पोटेंशियल है और किस तरीके के रिटर्न्स आप अगले 4-5 साल में इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो, दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, हमेशा की तरह ही एक रिसर्च बेस्ड कंटेंट आपके सामने आने वाला है। सो, वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, आ, कुछ नया सीख करके एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनने की राह में सही कदम बढ़ाइएगा। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं Hindustan construction company. So HCC के बारे में हम एनालाइज करते हैं, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, बहुत मेहनत से रिसर्च से वीडियो बनाया जाता है, तो इसलिए वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लोग भूल जाते हैं, तो अभी लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए। तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों, और यहां हम बात करेंगे सबसे पहले हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी के फंडामेंटल्स की quickly, and then we will get into the latest results, right. चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर आप देख रहे हो HCC कंपनी के जो फंडामेंटल्स है वो यहां आपको शो हो रहे हैं। तो हम जल्दी से एक बार नजर डालते हैं इस पे। फोर्टी रुपीज के आसपास इसकी प्राइस चल रही है दोस्तों, फोर्टी थ्री रुपीज जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है उस टाइम पर। और आप देखें कि करीब करीब 52 वीक हाई के आसपास है। मतलब अगर आप देखें तो साल भर में साढ़े बारह रुपए से ये फोर्टी सेवन, फोर्टी एट रुपीज तक लगभग पहुंचने वाला, मतलब 47.9 तक पहुंचा है। छह हजार करोड़ की मार्केट कैप है, यानी कंपनी तो छोटी है। और मैं आपको एक चीज जरा याद दिला दूं दोस्तों कि छोटी कंपनी जो होती है ना, उसमें थोड़ा रिस्क फैक्टर ज्यादा रहता है। तो हमेशा याद रखिए, अगर आप बहुत ज्यादा रिस्क लेना नहीं चाहते हैं तो बहुत छोटी कंपनीज में अपना इन्वेस्टमेंट थोड़ा अवॉइड करें। हाँ, लेकिन अगर आप स्टूडेंट हैं, मतलब नया आपका कोई जॉब लगा है और आपके पास बहुत सारी स्पेयर इनकम है, प्लस आप रिस्क टेकिंग कैपेसिटी आपकी है, तो आपको शॉर्ट टर्म, लॉन्ग टर्म के लिए भी जो स्मॉल कैप कंपनीज है उनको कंसिडर जरूर करना चाहिए, क्योंकि उनमें जो रिटर्न्स की स्पीड है ना वो औरों से ज्यादा बेटर मिलने के चांस होते हैं। जैसे पिछले साल पिछले साल लार्ज कैप ने 20% के आसपास रिटर्न दिया, लेकिन वहीं पे मिड कैप स्टॉक्स ने 40% से ज्यादा का रिटर्न दिया और स्मॉल कैप ने भी इसी तरीके का रिटर्न दिया। तो कहने का मतलब यह है कि कंपनी की साइज का भी आपकी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी से सीधा ताल्लुक होता है। चलिए आगे हम बात करते हैं दोस्तों, स्टॉक का जो पीई है वो है 38, जो इंडस्ट्री के लगभग उसी रेंज में है।
प्रमोटर की होल्डिंग बहुत कम है दोस्तों इसमें 18.6। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहां आप ध्यान दीजिए, सेल्स पिछले साल भर में एक परसेंट से डी ग्रो हुई है, यानी कम हुई है, लेकिन प्रॉफिट साढ़े छह परसेंट से ज्यादा बढ़ा है, 6.68% से। इसका मतलब कि कंपनी ने नए ऑर्डर चाहे कम लिए हो, लेकिन जो ऑर्डर इसके पास थे उसमें इनको प्रॉफिट बेटर हुआ है। आगे बात करें तो दोस्तों 85% इसके प्लेस्ड है शेयर्स, गिरवी रखे हुए हैं, तो यहां अपने को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। बट आप देखिए 43 रुपीस की का शेयर है और कंपनी में थोड़ी बहुत रिस्क जैसे कि आ, हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो यहां पर नजर आ रही है। पर अब मैं आपको इसका एक पॉजिटिव फैक्टर बताता हूं। यहां देखिए पिछले काफी टाइम से दोस्तों ये जो बिल्डिंग्स नीचे नजर आ रही है ना आपको, ये ईपीएस का लॉस है, यानी पिछले इतने टाइम से कंपनी लॉस शो कर रही थी, लेकिन अभी फिलहाल वाले लेटेस्ट जो क्वार्टर है, लेटेस्ट जो टाइम है, इसके अंदर दोस्तों इसने प्रॉफिट शो किया है और प्रॉफिट भी अच्छा खासा शो किया है। इसका सीधा मतलब यह है कि कंपनी अपनी कमियों को दूर करके और सही रास्ते पे चलने की शुरुआत कर चुकी है। अब जल्दी से बात करते हैं कि इस कंपनी का, देखिए ये सारे तो कॉम्पिटिटर्स हैं, मैक्रोटेक्स, रेल विकास और पीएनसी, ये सब, महिंद्रा लाइफ, बट एक्चुअली ना ये डायरेक्ट कॉम्पिटिटर नहीं है, तो हमें इनको ज्यादा वेटेज नहीं देना चाहिए। और हम अब बात करते हैं सीधा इसके जो रिजल्ट्स आए हैं उनके बारे में। तो देखिए जल्दी से एक बार नटशेल में रिजल्ट्स देख लेते हैं कि सेल्स जो है वो आपकी क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें आप, या ईयर ऑन ईयर देखिए, तो ईयर ऑन ईयर मतलब पिछले साल के मुकाबले में इस साल में तो सेल्स इंप्रूव हुई है 1300 करोड़ से 1400 करोड़ के आसपास में। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, प्रॉफिट जो पहले लॉस था ना वो बढ़ करके हो गया है प्रॉफिट। पहले 144 करोड़ का लॉस इसने शो किया था and then it is 239 crore का प्रॉफिट। बट देखो आगे बीच में आप देख रहे हो कि यहाँ लॉस था, फिर यहाँ प्रॉफिट हुआ, फिर प्रॉफिट हुआ, फिर प्रॉफिट हुआ। अब कंसिस्टेंटली प्रॉफिट चल रहा है इसका, लगभग 250-300 करोड़ पर क्वार्टर का प्रॉफिट चल रहा है, ठीक है। सो पहले भी प्रॉफिट ही था, लेकिन यहाँ एक पर्टिकुलर एरिया में कई बार क्या होता है कि कुछ प्रोजेक्ट्स वगैरह में इश्यूज आते हैं, तो once in a while loss भी कंपनी को देखना पड़ता है। चलिए अभी हम देखें तो यहां पर कंपनी का प्रॉफिट बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो किया है। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, यहां ध्यान दीजिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन ये इन्होंने इंप्रूव किया है 14% से 16%। इसका मतलब इन्होंने फाइनेंशियल लीकेजेस को कंट्रोल किया है। अगर आप एनुअल रिजल्ट्स में जाएंगे तो वो भी हम बात करेंगे, बट अब हम थोड़ा सा इसके जो कंपनी के जो टेक्निकल्स है उन पे एक बार नजर डाल लेते हैं, लेकिन उससे पहले एक बार शेयर होल्डिंग में देखें। सो दोस्तों कंपनी 34% शेयर्स लेकर के चल रही थी और उसके बाद में अब खुद की जो प्रमोटर की शेयर होल्डिंग है वो 18.5% के आसपास है। और आप इसके जो शेयर होल्डर्स है उन पे भी एक बार नजर डाल लेते हैं कि किसके पास में कितने शेयर हैं।
तो देखिए जो इसके जो मेजर शेयर है ना वो हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन होल्डिंग 14% शेयर इसी के पास में है, खुद के पास में ही। और जो Arya capital management, Ajit, Gulab Chandan, Somani, so and on so forth, बहुत सारे लोगों के पास भी थोड़ी थोड़ी शेयर होल्डिंग है। आर्या के पास जो पूरी शेयर होल्डिंग थी वो इन्होंने लिक्विडेट कर दी है। तो कुल मिलाकर के ये है कि ये अपनी शेयर होल्डिंग पहले से कम कर चुके हैं दोस्तों। दूसरा, एफ I Is ने भी अपनी स्टेक कम करी है, साढ़े ग्यारह परसेंट से सात परसेंट, और डी I Is ने अठारह परसेंट से कर दिया है नौ परसेंट। अब आप तो ये कहोगे कि भाई आपने तो ऐसा शेयर बताया है जिसके अंदर तो सबकी शेयर होल्डिंग कम हो रही है। तो दोस्तों एक्चुअली क्या होता है ना कि जो मार्केट है ना वो लॉन्ग टर्म के बजाय शॉर्ट टर्म को ही देखता है। हमारे जो इंट्राडे ट्रेडिंग वाले करने वाले भाई बहन उन्हीं को देख लीजिए, उनको तीन से ज्यादा की गिनती आती नहीं है। आज क्या हुआ, कल क्या होगा और कल क्या हुआ था, बस। सो दोस्तों वहां प्रॉब्लम आती है। अगर लॉन्ग टर्म विजन लेकर के चलेंगे तो ये सोचिए इंडिया की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो तेजी से ग्रो हो रही है और कंस्ट्रक्शन कंपनीज में हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी 1926 से है, 1926 से इस कंपनी ने बहुत सारे जो अलग-अलग टेक प्रोजेक्ट्स है वो हैंडल किए हैं। सो इस एक्सपीरियंस का फायदा तो कंपनी को डेफिनेटली मिलेगा ही। एक बार नजर डालते हैं दोस्तों इसके टेक्निकल चार्ट पर। यहां पर hcc का आप टेक्निकल चार्ट अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं और आप साफ तौर पे देख सकते हैं कि कंपनी ने अभी अभी मूविंग एवरेजेस ने क्रॉस ओवर दिया है। कहां पर दिया है? यहां पर दिया है। ये देखिए, ये जो टू है मिड टर्म और जो शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज है उन्होंने क्रॉस किया है और उसके बाद candle stick charts, candle stick इसके ऊपर है और आप देखिए बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल्स बनती हुई आपको नजर आ रही है और साथ में राइजिंग वॉल्यूम भी है। तो जाहिर सी बात है कि ये एक तरह से बुल सिग्नल है, यानी कि कंपनी साफ तौर पे अप ट्रेंड में है। लेकिन आप यहां देखोगे कि थोड़ा सा कंसोलिडेशन इस जगह पे चलता हुआ नजर आ रहा है। इसका मतलब ये एक फ्लैग पैटर्न बन रहा है इस तरह से, और फ्लैग क्या होता है? कंटिन्यूएशन पैटर्न। तो इसका मतलब बुल ट्रेंड के आगे भी, अप ट्रेंड के आगे भी बढ़ने के चांसेस है। आपको इसको करीब 50 रुपए की जो प्राइस है ना दोस्तों वहां तक ऑब्जर्व करना चाहिए। 50 रुपीज क्रॉस करने के बाद में अगर ये सस्टेन करके ग्रो करता है तो फिर आपको 75, 80 और 100 लेवल तक के भी स्तर देखने को इसमें मिल सकते हैं। तो ये इसका टेक्निकल आउटलुक है। बहुत सारे इंडिकेटर्स होते हैं दोस्तों, हजारों इंडिकेटर्स, लेकिन मैं सिर्फ आपको वो बताऊंगा जो आपके लिए सबसे ज्यादा इजी और सबसे ज्यादा यूजफुल है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके जो रेटिंग एजेंसीज की रिपोर्ट है उसको देख लेते हैं। सो, 19 दिसंबर 2023 को आइक्रा जो है उसने इसकी रेटिंग को इंप्रूव किया है बीबी माइनस से, और इन्होंने कर दिया है इसको बीबी। ये देखिए बीबी माइनस थी पहले, यानी कि स्टेबल, उसके सॉरी बी से, बी जो स्टेबल थी उससे इन्होंने इकरा ने इसको कर दिया बी बी, यानी कि रेटिंग को इंप्रूव कर दिया है। अच्छा, उसका लॉजिक क्या है? उसका लॉजिक जो दे रहे हैं जो रेटिंग एजेंसी है उसने कहा है कि भाई साहब कंपनी के पास में ना ऑर्डर्स की कोई कमी नहीं है, कंपनी वेल मैनेज्ड है, और साथ में एक थोड़ा सा यह है कि लेवरेज का रिस्क है, यानी कि जो कर्जा जो ले रखा है ना उसका है, लेकिन उसको कंपनी बेहतर तरीके से मैनेज करने की कोशिश साफ तौर पे कर रही है। अगर आप यहां देखो तो देखिए ये रेटिंग एजेंसी ने इसको रेटिंग क्यों दी, ये वाली इंप्रूव क्यों की, क्योंकि ये कह रहे हैं HCC income is grown by 22% year on year basis to 4736 crore rupees, जबकि लास्ट टाइम कितनी थी, ये ग्रोथ थी सिर्फ 7%, तो 7% से तीन गुना ग्रोथ हो गई है कंपनी के इनकम में पिछले एक साल में। So this is why the rating agency has improved its outlook. ठीक है, इसके अलावा अगर आप जाकर के देखेंगे तो थोड़ा सा जो यहां पर कंफर्ट जो मिलता है रेटिंग एजेंसी को वो इस वजह से भी मिलता है क्योंकि its order book, adequate order book जो है वो आपकी 2.6 टाइम्स हो गई है एज कंपेयर टू सितंबर 30 23। इसका मतलब इसके पास में ऑर्डर्स काफी सारे हैं एंड इसकी वजह से क्या होता है, which gives medium term revenue visibility. देखो क्या होता है ना कि जिस कंपनी के पास में ऑर्डर्स होते हैं तो अगर लाइन ऑफ ऑर्डर्स हैं तो कंपनी आज नहीं तो कल उन ऑर्डर, ऑर्डर्स को पूरा करेगी और उसके बाद में उसके पास में पैसा आएगा। पता है बिजनेस में क्या होता है, ऑर्डर आना ही सबसे इंपॉर्टेंट है, फिर उसके बाद तो एग्जीक्यूशन का काम है, एग्जीक्यूट करो, ऑर्डर कंप्लीट करो, पैसा लो। सो इस हिसाब से आइक्रा का ये मानना है कि कंपनी के पास में ऑर्डर्स काफी सारे हैं और कोई चिंता वाली ऐसी बात नहीं है। सो इसलिए रेटिंग एजेंसी ने इसका आउटलुक पहले से बेटर किया है। हालांकि वो ये भी कह रही है कि देखो इसमें ना थोड़ा सा लाइबिलिटीज का यानी थोड़ा सा कर्जे का इश्यू है जो कि 9.6 टाइम्स है, तो ये थोड़ा सा चिंता भी जताई है इसने रेटिंग एजेंसी ने। बट फिर भी अच्छी बातें क्या बताई है कि भाई देखो एक तो adequate and diversified order books है, तो ये कंपनी क्या करती है, टनल्स बनाती है, ब्रिजेस बनाती है और दुनिया भर के इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स पूरे करती है, तो डाइवर्सिफाइड इनके पास बिजनेस है, ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है इनका, और साथ में और अभी तक का एक्सपीरियंस जो 100 साल के आसपास का एक्सपीरियंस है वो भी इसमें आ, काफी हेल्प करता है। कुछ चैलेंजेस है जो लेवरेज के, खासतौर पर जो आ, कहते हैं आ, जो लेवरेज के चैलेंजेस होते हैं ना वो वाले हैं डेट से रिलेटेड, जो कर्जा है वो इसको सिस्टमेटिकली कम करना पड़ेगा। लिक्विडिटी पोजीशन कह रहे हैं कि रेटिंग एजेंसी की ये स्ट्रेच्ड है, यानी थोड़ा सा ज्यादा इस पे प्रेशर है लिक्विडिटी का, यानी पैसा जो हाथ में पैसा होता है ना वो थोड़ा इसको उसकी स्थिति सुधारनी पड़ेगी। हालांकि अभी भी इनके पास 300-400 करोड़ रुपए हमेशा रहते हैं। जैसे ये देखो आप, liquid investment of around 300 crore rupees तो जेब में है, कैश एंड बैंक बैलेंस है वो 370 करोड़ रुपीस सितंबर 30 27 के हिसाब 2023 को इन्होंने बताया। तो कंपनी के पास पैसा है, उसकी चिंता नहीं है, लेकिन थोड़ा सा इनको कर्जा अपना कम करना पड़ेगा और फिर ये अच्छी ग्रोथ दिखा सकती है। लेटेस्ट रिजल्ट्स की जो एक बार प्रेजेंटेशन देख लेते हैं तो देखो दोस्तों, कंपनी का आप बिजनेस देखिए, 1926 से कंपनी चल रही है, 4000 किलोमीटर तो इन्होंने हाईवेज बनाए हैं, 60% न्यूक्लियर पावर के जो प्लांट है इंडिया के वो सारे hcc ने मैनेज किए हैं, और 400 किलोमीटर यानी 395 किलोमीटर के आसपास इन्होंने टनल्स जो बनती है वो भी बनाई है। और 26% इंडिया की जो टोटल हाइड्रो पावर कैपेसिटी है ना, जिसमें पानी से संबंधित जल ऊर्जा, वो उसका एक चौथाई hcc के थ्रू ही निकला है। ये देखिए पूरे देश भर में ये इनका नेटवर्क फैला हुआ है और सब जगह से ये प्रोजेक्ट्स उठाते हैं। और ये रही वो ऑर्डर बुक जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, 11,000 करोड़ की ऑर्डर बुक इनके पास में अभी मौजूद है और वो ही एक रेटिंग एजेंसी को इससे कंफर्टेबल पोजीशन उन्होंने बताया है। नेक्स्ट बात करें दोस्तों इसमें क्विकली, तो ये कुछ नंबर्स है जिनको हम नजर डाल लेते हैं। ये देखिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स पर काम करती है तो कंपनी तो धीरे धीरे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बहुत ज्यादा फर्क नजर नहीं आता है, लेकिन आप फिर भी देख सकते हैं क्वार्टर वन ट्वेंटी थ्री में 1200 करोड़, फिर ऑर्डर रेवेन्यू जो है क्वार्टर टू में 1138 करोड़ और क्वार्टर थ्री में 1244 करोड़, यानी एक 1200 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू तो इनका ग्रो होता हुआ नजर आ ही रहा है। एबिटा आप देखें और एबिटा मार्जिन आप देखें तो मार्जिन पहले से सेकंड क्वार्टर में इंप्रूव हुआ था, थोड़ा सा अभी मॉडरेट हुआ, पर फिर भी 12-13% का मार्जिन है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात वो है आपकी शुद्ध मुनाफा, pure profit. That pure profit has grown from 19 crore to 52 crore to 68 crore. So this is something which gives very very high comfort to this company. So दोस्तों ओवरऑल ये था एक नटशेल में आपके जो हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी है उसका एनालिसिस। तो मैं आपको एक बार जल्दी से समराइज कर दूं, पॉजिटिव चीज क्या है, नेगेटिव चीज क्या है। पॉजिटिव चीज है इसके अंदर कि कंपनी के पास बहुत अच्छी स्ट्रॉन्ग ऑर्डर बुक है, कंपनी की प्राइस 40 रुपए के आसपास है जो हर कोई अफोर्ड कर सकता है। प्लस कंपनी के पास में जो एक्सपीरियंस है उसका आने वाली गवर्नमेंट जो इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करेगी उसको इस कंपनी को जरूर फायदा मिलेगा। नेगेटिव पॉइंट क्या है? नेगेटिव है कि इसका डेट जो है यानी इसका कर्जा है वो इसको धीरे-धीरे कम करना पड़ेगा। सो दोस्तों ओवरऑल ये एक एनालिसिस था hcc के लेटेस्ट रिजल्ट्स का, और मैं आपको डिस्क्लेमर दे दूं कि कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये एक एजुकेशनल वीडियो है ताकि मैं चाहता हूं आप अच्छे से चीजों को समझें और फिर अपना डिसीजन खुद लें।
लगातार मेरे वीडियो देखने, देखते रहने से दोस्तों आप एक स्टॉक एक्सपर्ट वैसे भी बन चुके होंगे और बन जाएंगे, ये मैं विश्वास आपको दिलाता हूं। और मैं ये भी विश्वास दिलाता हूं दोस्तों कि मैं आपको सही राय दूंगा, गलत राय कभी भी नहीं दूंगा। This is what I can assure you. Plus कुछ क्वेश्चंस जो बहुत सारे मित्रों के क्वेश्चन आते हैं स्टॉक्स के बारे में, सर ये वाला स्टॉक में बता दो, इसका लें नहीं लें, क्या प्राइस क्या नहीं। सो दोस्तों ऐसे आंसर करना थोड़ा मुश्किल है। आपके लिए मैंने, अ, live Q and A session भी मैं ऑर्गेनाइज कर रहा हूं कुछ, अ, जल्दी ही, तो उसकी डिटेल्स ना आपको मिलती रहेगी, जो भी मेरी पोस्ट है वो चेक करते रहा करिए। सो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको शॉर्ट एंड स्वीट वीडियो पसंद आया होगा। आज के वीडियो में इतना ही। हाँ, वीडियो अगर लाइक नहीं किया तो दोस्तों फिर तो आपकी हमारी दोस्ती कच्ची ही है। इसको पक्का करने के लिए वीडियो को लाइक करके सारे दोस्तों को शेयर करो। व्हाट्सएप है ना आपके फोन अकाउंट में, तो अगर मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं तो क्या आप मेरे लिए इतनी सी मेहनत नहीं करोगे? सबको शेयर को करो, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पे, सब जगह भेज दो, सारे ग्रुप्स में, सारी कम्युनिटीज में इसको स्प्रेड करो। अच्छा एनालिसिस आपके सारे दोस्तों को मिलना चाहिए। और चैनल पर अगर पहली बार आया हो तो सब्सक्राइब कर दो चैनल को, बेल आइकन को ऑन कर दो ताकि मैं अगली बार तुरंत आपसे मिल सकूं नेक्स्ट वीडियो के थ्रू। चलिए दोस्तों, आपने जो टाइम दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगली वीडियो में जल्दी मिलते हैं, तब तक happy investing and a lot of profit. I wish you a lot of profit. Thank you so much, take care, जय हिंद।